जनपस रावस्ती गिलोला बिलाग के अंतरगत गिराम शभा लालपूर प्रहलादा लालपूर गाउं में पिछले चार सालों से बिजली के वोल्टेज कमाने के वज़े से मैंने एक वीडियो बनाया था जो है हमारे हां बहुत ही कम है इस्टोपलाइजर रख करके भी जैसे हाथ का पंखा चल रहा हो इस तरह से पंखा चलता है उस वीडियो के माद्यम से समधाय को जागरू को संगठित करते हुए इस समस्या पर बदला उल्ला पाया हम लोग पिछले चार सालों से लो वल्टेज की समस्या से बेहत परहसान थे और इस संबंध में कोई सुनवाई नहीं हो रही थी तो हम लोगों ने राइस भाई से संपर्क किया और सारे मामले से आउगत कराया राइस भाई हम सभी ग्राम वास्यों को लेकर अधसासी अभियंता के यहां भिनगा लेकर गए और वहाँ अजसासी अभियंता से मुलाकात कर अपनी परिसानियों से आउगत कराया अजसासी अभियंता ने कहा कि एक हफ़ते के अंदर आप सभी ग्रामिनों को लाइट समस्या से निजात मिल जाएगी लो ओल्टेज की समस्या से निजात मिल जाएगी और ऐसा ही हुआ अजसासी अभियंता ने नया ट्रांसफार्मा लगवा कर और लो ओल्टेज की समस्या से हम सभी ग्रामीडों को निजात दिला दिया और इस संबंध में हम अपने रईस भाई को और इनकी संस्था को बहुत बहुत धनिमात देते हैं हम भी और हमारे सारे ग्रामीड पूरे गाम वाले लाइट की जो ओल्टेज की समस्या थी वो परहसानी दूर हो गई तो इस समन्ध में हम सभी ग्रामीडों काफी खुस हैं और रईस भाई को बहुत बहुत धनिमात देते हैं मैं चाहता हूँ कि ऐसे ही वीडियो बनाता रहूं समधाय के सायोक से बदलाख होता रहे मैं रईस आहमात उत्तर प्रदेश जिरास्तरावस्ति इंडिया अनहाट के लिए